Hello friends, welcome to my channel sheetu Patel tips for women. और फ्रेंड्स, आज हम बताएँगे लहसुन के अद्भुत गुणों के बारे में। फ्रेंड्स, लहसुन को आयुर्वेद में एक औषधि के रूप में देखा जाता है। एक लहसुन में इतने सारे गुण होते हैं कि बहुत सारी समस्याओं को ठीक करने में ये काफ़ी कारगर है। बहुत सारे लोग लहसुन का सेवन नहीं करते हैं, लेकिन जो लोग लहसुन का सेवन करते हैं उन लोग बहुत सारी बीमारियों को अपने आप ही ठीक कर लेते हैं। फ्रेंड्स, लहसुन में ऐसे गुण होते हैं कि यदि आप तीन से चार कली नियमित रूप से अगर अपने अपने खाने में इसका प्रयोग किया है तो बहुत सारी बीमारियों को ये अपने आप ही ठीक कर देता है। फ्रेंड्स, लहसुन की जो प्रकृति होती है थोड़ी सी गर्म होती है, लेकिन लहसुन बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। पूरी सर्दियों के मौसम में आप लहसुन का प्रयोग कीजिए, इससे आपको काफ़ी लाभ होगा। सर्दी जुकाम और फ्लू, वायरस, वायरल इन्फेक्शन जैसी समस्याओं से आप बच पाएंगे और पूरी जो ठंड का मौसम है उसमें आपको सर्दी नहीं लगेगी यदि आप लहसुन का सेवन करते हैं तो। इसके साथ ही फ्रेंड्स, अदर मौसम में, बारिश के मौसम में भी आप लहसुन का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे वायरल इन्फेक्शन से आपको बचाता है। गर्मियों के मौसम में आप इसका सेवन थोड़ा सा कम कर सकते हैं, कम मात्रा में कीजिए, लेकिन इसका सेवन करना आप छोड़िए मत, क्योंकि लहसुन बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, स्वास्थ्यवर्धक है और आपके स्वास्थ्य को स्वस्थ बनाने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। फ्रेंड्स, लहसुन का सेवन करने से आपका जो ब्लड है वो साफ़ होता है, खून को साफ़ करने में ये काफ़ी अच्छा होता है, हेल्पफुल है। इसके साथ ही जो लोग लहसुन का सेवन करते हैं उन्हें चर्म रोग जैसी समस्याएं नहीं होती हैं, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर के रोगियों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। इसके साथ ही हाई कोलेस्ट्रॉल के रोगियों के लिए भी ये काफ़ी अच्छा है। हृदय रोगी यदि इसका सेवन करते हैं तो ये उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। हृदय रोगियों को लहसुन की कलियों का कच्चा सेवन करना चाहिए, ये उनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। सुबह के समय खाली पेट यदि दो से तीन लहसुन का सेवन आप करते हैं तो हृदय रोगियों के लिए ये रामबाण की तरह काम करता है। इसके साथ ही फ्रेंड्स, लहसुन कब्ज नाशक होता है। जो लोग, जिन लोगों का पेट हमेशा ख़राब रहता है या जिन लोगों को पेट संबंधित समस्याएं रहती हैं, उन लोगों को लहसुन का सेवन करना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। यदि वो लहसुन का सेवन करते हैं तो इससे उनका पेट जो है वो दुरुस्त रहेगा और उनकी आंतें की जो सफाई है वो पूरी तरीके से होगी और उनको अच्छी भूख लगेगी। इसके साथ ही उनको कब्ज और एसिडिटी जैसी समस्याएं नहीं रहेंगी। गैस की समस्या को भी दूर करने में लहसुन काफ़ी ज़्यादा कारगर है। जिन लोगों को गैस की समस्या रहती है उन लोगों को भी लहसुन का सेवन किसी न किसी रूप में अपने भोजन में ज़रूर करना चाहिए। यदि आप ऐसा भोज्य पदार्थ खा रहे हैं जिसको खाने के बाद आपको गैस या एसिडिटी की सम, होने की संभावना हो।
हो तो ऐसे भोजन के साथ आपको लहसुन का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए ताकि आपका जो भोजन है, जो आप भोजन कर रहे हैं, वो अच्छी तरीके से आपका उसका पाचन हो सके और आपको कब्ज या एसिडिटी जैसी समस्याएँ ना रहें। तो फ्रेंड्स, ये थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आए तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।